नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपसे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ। दोस्तों, हम जो लेडीज़ होती हैं वो कानों में झुमके, बाली वगैरह पहनती हैं, डेली भी पहनती हैं और कभी कोई फंक्शन इत्यादि पड़ता है तो भारी भारी हैवी पहनती हैं। तो हम बहुत बार तो नकली इयरिंग पहनते हैं, झुमके पहनते हैं, तो बहुत से जो बहनें होती हैं उनका कान पक जाता है झुमके के वेट से या फिर ऐसे ही पक जाता है। कई लोग, बहुत से लोग होते हैं जिनका गोल्ड के झुमके पहन रहे हैं और तो, तो उससे भी पक जाता है, बहुत से लोग का नकली पहनने से पकता है। तो मैंने जो वीडियो बनाया था कि नकली जो भी झुमके इत्यादि हैं पहनने से आपका कान पक रहा है तो किस तरह से ठीक करें, तो उसमें मेरी बहन ने कमेंट किया था, हिमानी तोमर जी ने, कि गोल्ड के झुमके पहनने से ही उनका कान पक जा रहा है, तो मैं कैसे वो झुमके पहन सकती हैं, क्योंकि उन्हें झुमके पहनना बहुत ही पसंद है। तो बहन, मैं यही बात आपको बताने जा रही हूँ कि आप किस तरह से घर पे ही अपना कान ठीक कर सकती हैं और झुमके हमेशा पहन सकती हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे लिया है यही सरसों का साधारण सा तेल जो हम सब्जी वगैरह में बनाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, वही सरसों का तेल है। और इस तेल में अगर आपका कान ऐसे ही है तो आप चाहें तो ज़्यादा दिक्कत नहीं है तो हल्का सा इस तेल को ही गुनगुना करके लगा लीजिए कानों पे, आगे और पीछे दोनों साइड से, तो कान ठीक हो जाएंगे। ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो मैं आपको बताती हूँ कि आप अगर जो जो झुमके या फिर इयरिंग आपने पहना है उसे आप उतार दीजिए। और उतारने के बाद ये देखिए, ये मैंने सरसों का तेल लिया है, यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी, चुटकी भर हल्दी डाल रही हूँ और इसको मैं मिक्स कर लूँगी और इसे हल्का सा गुनगुना करना है आपको गैस पे। आप गर्म तवे पे भी रख दीजिए रोटी बनाने के बाद, तभी भी ये हल्का सा गर्म हो जाता है, क्योंकि डायरेक्ट तवे पर रखेंगे हम तो ये जलने का डर रहता है। तो मैं बता रही थी कि जो झुमके वगैरह है वो आप निकाल दीजिए। निकालने के बाद कानों को खाली मत छोड़िए और वहाँ पे आप एक लकड़ी की तीली लग डाल दीजिए। नीम की जो तीली होती है, नीम की डंडी, उसमें से निकाल कर तीली डाल दीजिए। नीम की ही तीली डालनी है आपको, और क्योंकि नीम जो है एंटी फंगल होती है, कहीं से भी नीम की पत्ती आप ले लीजिए और उसके पत्तियों को हटाने पे पतली सी उसमें तीली मिलती है, वही तीली हमें डालनी चाहिए कानों के छेदों में, तो वो अपने आप उस उससे भी ठीक होता है और पकता तो बिल्कुल नहीं है उससे। तो वही तीली आप डाल लीजिए। और ये जो सरसों और हल्दी हमने पकाई है, इसे गुनगुना करके आप सुबह शाम अपने कानों पे लगाइए तो कान आपके ठीक हो जाएंगे, जो पका हुआ है ठीक हो जाएगा। कान छिदवाने के बाद भी आप इसी को लगवा सकते हैं, जो बहुत सी बच्चियों के कान छिदाता है तो आप उसे उस पर भी ये सरसों का तेल और हल्दी गर्म करके लगाने से वो कान जो छेद छिदाया रहता है वो ठीक हो जाता है।
तो अगर आपका कान हल्का ठीक हो गया है तो आप झुमके पहन लीजिए, पहन कर भी आप इसे लगा सकती हैं, लेकिन कभी भी कानों को खाली मत छोड़िए क्योंकि कान बंद हो जाएँगे और फिर आपको दोबारा छिदवाना पड़ेगा। तो आप नहीं तो नीम की तीली डाल के रखिए और या फिर अपने झुमके ही पहन के रखिए और इस हल्दी और तेल को लगाते रहिए, आपका कान बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ये कोई भी परेशानी आपको नहीं आएगी। तो दोस्तों आपको ये उपाय कैसा लगा ज़रूर हमें कमेंट में बताएँ और अपने दोस्तों से भी शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ आपसे किसी ऐसे ही दोस्त वीडियो में दोस्तों, अब तक के लिए नमस्ते।